आज का ये वीडियो स्पेशली उन लोगों के लिए है जिनका aadhar card खोया गया है या ख़राब हो गया है या ऐसे ही किसी शॉप से अपना aadhar card प्रिंट कराया हुआ है जिसे कोई सेफ्टी फीचर भी नहीं होता है। ऐसे में uidai का ऑफिशियल Pvc card order कर सकते हैं जो कि प्लास्टिक कार्ड है और बाय पोस्ट आपके एड्रेस पे स्पीड पोस्ट के माध्यम से सेंड किया जाता है और इसमें काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स भी दिए गए हैं। Pvc aadhar card order करने के लिए आपके आधार के साथ मोबाइल नंबर का लिंक होना ज़रूरी नहीं है। आप किसी एक मोबाइल नंबर से पूरी फैमिली का aadhar card order कर सकते हैं। सो इस वीडियो में आपको 2023 में pvc aadhar card order करने का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं।
तो चलिए शुरू करते हैं। Pvc aadhar card order करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल क्रोम पे आना होगा। उसके बाद यहाँ पे uidai type करना होगा। उसके बाद ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करना होगा। उसके बाद आप जिस भी भाषा में चाहते हैं उस भाषा को सेलेक्ट कर लीजिएगा और नीचे स्क्रॉल कीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ऑर्डर aadhar pvc card का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अगर आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो लॉगिन करके भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर आधार से लिंक नहीं है तो आप इस वाले बॉक्स को क्लिक कर सकते हैं, ऑर्डर aadhar pvc card. चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अपने 12 डिजिट का आधार नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद my mobile number is not registered पर क्लिक करना है और इंटर मोबाइल नंबर डालकर आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। मैं यहाँ पे आधार नंबर और कैप्चा कोड भर चुका हूँ। आपको नीचे वाले option my mobile number is not registered पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक मोबाइल नंबर डाल देना है। यहाँ पे मोबाइल नंबर भी डाल दिया हूँ।
मैं है।
उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। देख सकते हो ओटीपी जनरेट सक्सेसफुली, आपको ओटीपी मोबाइल नंबर पर गया है। तो चलिए मैं ओटीपी यहाँ पे आधार ओटीपी फिल कर चुका हूँ।
तो मैं फिल करता हूँ।
उसके बाद टर्म्स कंडीशन पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद ओके पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे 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 कंप्लीट कीजिएगा। उसके बाद मेक कंप्लीट पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा। आपको जिससे भी पेमेंट से पेमेंट करना है पेमेंट कर सकते हैं, कार्ड या UPI, wallet, net banking, WhatsApp पे, पेटीएम। तो मुझे पेटीएम से करना है, इस पर प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा।
उसके बाद यहाँ पे नंबर अपना डाल दीजिएगा। प्रोसीड के बटन पे मैं यहाँ पे पेमेंट कंप्लीट कर चुका हूँ, आप देख सकते हैं।
क्लिक कीजिएगा।
मैं यहाँ पे इस तरह मिलेगा।
से भी आपको
इसे पर एक एस आर एन नंबर भी लिखा हुआ है।
उसके बाद है।
यहाँ से आप एस आर एन नंबर को कॉपी कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे गूगल क्रोम पे आइएगा। उसके बाद uidai के वेबसाइट पे आइए, आप स्टेटस चेक कर सकते हैं। uidai के बटन पे क्लिक कीजिएगा। फिर यहाँ पे भाषा को सिलेक्ट कीजिएगा।
आप
देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुलेगा। उसके बाद check Aadhaar PVC card status के बटन पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आपको order check Aadhaar PVC card status पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे इंटर एस आर एन नंबर आप डाल देंगे। उसके बाद कैप्चा कोड डाल के सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे।
सारे करेंगे।
नंबर डाल चुका हूँ और कैप्चा कोड भी सबमिट के बटन पे क्लिक कीजिएगा।
बाद डाल चुका।
यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका स्टेटस शो होने लगेगा। पे आप देख सकते हैं एस आर एन नंबर। उसके बाद current status print in process बताया जा रहा है।
इसके बाद पंद्रह दिनों के बाद अंदर आपके घर के पते पर by post Aadhaar PVC card मिल जाएगा। तो देखने मिल जाएगा, जो देखने में कुछ ऐसा होता है। इसमें काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स दिए गए हैं, इसलिए इसको कॉपी नहीं किया जा सकता। ये प्लास्टिक होता है, इसलिए यह पानी से भी ख़राब नहीं होगा। सो इस तरह से aadhar pvc card order कर सकते हैं, जिसमें काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर्स दिए गए हैं और हर जगह पे वैलिड है। I hope कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद हो, आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है।
लाइक करिए, अपने फ्रेंड में शेयर करिए। अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन हो तो आप नीचे comment करके बोल सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी एक नए वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।